Good morning. This is our next class of projection of line. आइए प्रोजेक्शन ऑफ लाइन का नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। वैसे इसमें क्वेश्चन बहुत तरह के बनते हैं, ये कुछ क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ, ये कम से कम जरूर करके देखिएगा जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। यहाँ पे आपको डाटा गिवन है, क्वेश्चन को पढ़ के ये ऐसे डाटा गिवन लिखिए। यहाँ पे line A B seventy five M है, इसका top view sixty five M है और फ्रंट व्यू फिफ्टी एम एम है। टॉप व्यू को ए बी लिखते हैं हम लोग, फ्रंट व्यू को ए डैश बी डैश लिखते हैं। और ए पॉइंट का आपको लोकेशन बताया हुआ है in the H P and twelve M in front of V P. यहाँ से हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले ये पॉइंट लिया A in the H P, तो ये ए डैश हो गया। फिर twelve M in front of V P, तो इसको नीचे बनाते हैं एक्स वाई के, ये ए पॉइंट मिल गया, ये एक्स वाई मीडियम रहेगा। इसके बाद में हमको ये बताया हुआ है कि length of top view sixty five M M, तो यहाँ पे ये टॉप व्यू ए का है, यहाँ से हम पैरेलल लाइन खींचें और उसका लेंथ रहे सिक्सटी फाइव एम एम, ठीक है। तो ये सिक्सटी फाइव एम एम इसका लेंथ रहेगा। तो हमको पॉइंट मिला बी वन। बी वन से हमें प्रोजेक्टर खींचना है परपेंडिकुलर लंबवत, और ये जब आपको top view parallel to the X Y है तो आपको फ्रंट व्यू में ये टू एंगल और टू लेंथ बताता है। तो यहाँ पे आप seventy five M M true length है, ये ट्रू लेंथ का आर्क लेके यहाँ पे ए डैश पे रख के कट करेंगे प्रोजेक्टर लाइन को, तो हमको बी वन डैश मिल रहा है। और ये locus of B in front view, यह बी का फ्रंट व्यू इसी लाइन पे कहीं ना कहीं लाई करेगा। ऐसे ही हमको बताया हुआ है कि फ्रंट व्यू का length A dash B dash fifty M M, तो इसको भी हम पैरेलल समानांतर मान लें। ए डैश जो आया हुआ है उससे फिफ्टी एम एम के डिस्टेंस पे बी डैश, इसका नाम हमने बी टू डैश रख दिया। बी टू डैश का प्रोजेक्टर खींचा, ये प्रोजेक्टर ऊपर और नीचे दोनों साइड जा सकते हैं। ये फ्रंट व्यू है तो टॉप व्यू निकालने के लिए इसको हमने नीचे खींचा है, वैसे चाहे तो इसको ऐसा ऊपर तक भी खींच सकते हैं प्रोजेक्टर को। अब ये फ्रंट व्यू आपका पैरेलल है, समानांतर है, तो टॉप व्यू में आपको ट्रू लेंथ और ट्रू एंगल ऑफ इंक्लिनेशन देगा। तो ये ट्रू लेंथ सेवेंटी फाइव एम का आर्क लेके यहाँ पे रख के ये प्रोजेक्टर वाली लाइन को कट कर दिया हमने। तो यहाँ पे हमको जो पॉइंट मिल रहा है ये पॉइंट आपका होगा बी टू, ये पॉइंट होगा बी टू, और यहाँ पे हमको लाइन मिलेगा that is locus of B in top view.
Locus of B in top view, ये 75 इसका ट्रू लेंथ लिया हुआ था हमने, तो हमको यहाँ पे ये ट्रू इंक्लिनेशन मिल गया फाइव। तो ये वीपी के साथ क्या एंगल बना रहा है यहाँ कैलकुलेट करके हम लोग इसको बता सकते हैं। अब हमें इसका लाइन का प्रोजेक्शन पूरा कंप्लीट करना है। तो जो हमने ये पैरेलल माना था समानांतर, पर ये समानांतर पैरेलल है नहीं, तो इसको हमको आर्क में रोटेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आ रहा है, ये पॉइंट आ रहा है, इसको हम बी डैश बोलेंगे। और यहाँ से प्रोजेक्टर खींचे हम परपेंडिकुलर 90 डिग्री पर, और यहाँ पे ये जो नीचे हमारा टॉप व्यू है, ये टॉप व्यू को भी ए पे रख के ए बी वन रोटेट कर दें। इसको हम लोग ए बी वन को हम रोटेट कर दें तो यहाँ पे आपको locus of B in top view वाला ये वाला पॉइंट बी हो जाएगा। हम देखेंगे कि ये ए बी डैश और बी एक ही प्रोजेक्टर एक ही परपेंडिकुलर लाइन पर स्थित है, यानी हमने जो बनाया है वो सही है। अब हमें इस ए डैश से बी डैश को ज्वाइन करना है फ्रंट व्यू, और ए से बी को ज्वाइन करना है टॉप व्यू। ये हम लोग कर लेंगे तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये ऐसे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे हमको और भी क्वेश्चन करने होते हैं, तो सब चीज़ में ध्यान दीजिएगा। जब भी आपको कोई line incline to one plane या बोथ the plane बताया हुआ होगा, उसको बनाना होगा हमको, तो या तो हमको यहाँ पे इंक्लिनेशन का एंगल दिया रहेगा, या तो ये 75 एम mm की लंबी लाइन जो है वो रिड्यूस होके कितनी हो रही है 65, ऐसा बताया रहेगा। तो ये 75 का लाइन और ये 65 पैरेलल ले लिया हमने, तो हमको जब टॉप व्यू पैरेलल होगा तो फ्रंट व्यू में ट्रू लेंथ और ट्रू एंगल मिलेगा। ऐसा करके हम इस लाइन को बना सकते हैं।